How to remove lines from phone screen. दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर मेरे मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले पर आपको बहुत सारी लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा तो इस टाइम बहुत सारे मोबाइल फ़ोन यूजर्स के साथ सेम यही कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। उनके मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले पर कुछ इस टाइप से ऑटोमेटिक से लाइनिंग का इशू आ रहा है तो ऐसे में ना ही मेरा मोबाइल फ़ोन कहीं नीचे गिरा है, ना ही पानी में गिरा तो एकदम बढ़िया तरीके से न्यू फोन है, लेकिन ऑटोमेटिकली सुबह से मेरे मोबाइल फ़ोन पर कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर लाइनिंग का इशू मेरे मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो ऐसे में मैं अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करूँगा, यूट्यूब को ओपन करूँगा, आपके सामने रिफ्रेश भी कर रहा हूँ तो कंटिन्यू आपको यहाँ पर मेरे यूट्यूब की डिस्प्ले पर भी जो लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद अब किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूँ, आपके सामने फेसबुक को ओपन कर रहा हूँ तो जैसे ही यहाँ पर फेसबुक को ओपन करने के बाद आपकी आंखों के सामने रिफ्रेश भी करूंगा, लेकिन कंटिन्यू आपको यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे लाइनिंग का इशू आपको कंटिन्यू देखने को मिल रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं फेसबुक से बैक होने के बाद अब किसी दूसरी एप्लीकेशन यहाँ पर गूगल पर मैं कुछ भी सर्च करूंगा, आपके सामने देखिए, यानी कि जिस भी मैं वेबसाइट जिस भी ऐप को ओपन कर रहा हूँ तो कंटिन्यू आपको मेरे मोबाइल फोन के डिस्प्ले पर कुछ लाइनिंग का इशू देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या वन प्लस का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर भी कुछ इस टाइप से लाइनिंग का इशू आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ, लाइव प्रूफ के साथ आपकी आंखों के सामने अपने मोबाइल फोन में लाइनिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, ठीक तीन मिनट के अंदर अंदर मैंने अपने मोबाइल फोन में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके डिस्प्ले लाइनिंग की प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए सॉल्व कर दिया। अब जैसा कि आप यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। जैसे ही यहाँ पर मैं वापस अपने यूट्यूब को ओपन करूंगा तो यूट्यूब पर ओपन करने के बाद पहले आपको यहाँ पर लाइनिंग का इशू देखने को मिला था। अब यहाँ पर आपके सामने रिफ्रेश कर दूंगा। जैसे ही मैं रिफ्रेश करूंगा तो अब यहाँ पर आपको कोई भी लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिला होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं यूट्यूब से बैक होने के बाद अब किसी दूसरी एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, आपके सामने फेसबुक को ओपन करके रिफ्रेश भी करूंगा। जैसा कि आप देखें कोई भी आपको यहाँ पर लाइनिंग का इशू देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो अब इसे यहाँ पर वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है। तो यहाँ पर जैसे आप फेसबुक से बैक होने के बाद जैसे कि आप यहाँ देखिए मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ गया। तो दोस्तों तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहली सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, जैसे कि आप देखेंगे वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का, कनेक्शन शेयरिंग का, वॉलपेपर का, होम स्क्रीन का, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का, साउंड एंड वाइब्रेशन का, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के नीचे security and privacy, location, safety guard या बैटरी, यानी कि बहुत सारे फीचर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के नीचे ऐप्स का आइकन। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में इन सारी ऐप्स में सेटिंग नाम की एप्लीकेशन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया मेरा सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसे यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसे कि आप देखें आ गया शेयर इट के साथ ऊपर सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको बॉटम में दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, डेटा यूजेज का, स्टोरेज यूजेज का। तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में क्लियर के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद आपको टॉप कॉर्नर पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करना है। अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है। तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को बंद करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को बंद करेंगे तो अगेन सेटिंग का सेम वैसा ही इंटरफेस निकल के आएगा। अब यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने मोबाइल फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा हो, तो reset setting, reset all setting एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन निकल के आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे अब जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही आप लगा देंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन और एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके मोबाइल फोन की सेटिंग रीसेट हो रही है। बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा, आपको बता रहा है system setting have been reset. तो जैसी आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट होगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी ऑन ऑफ बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। दोस्तों यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रिबूट का आइकन आए। तो रिस्टार्ट और रिबूट जो है एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। लास्ट सेटिंग आपको ये करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना है। तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर जाएगा। ओपन होने के बाद आपको ठीक पाँच से छह मिनट का वेट करना है। ठीक पाँच से छह मिनट के अंदर अंदर आपके मोबाइल फोन की डिस्प्ले पर जो लाइनिंग की प्रॉब्लम ऑटोमेटिक से रिमूव होना लग जाएगी। तो दोस्तों कुछ इन तीन सेटिंग की मदद से आप भी जो अपने मोबाइल फोन में डिस्प्ले लाइनिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank.